डॉक्टर Farooq Abdullah के बाद अब जम्मू पुंछ के सांसद सामने अभी तक नहीं आए हैं, लेकिन उधमपुर, कठुआ और डोडा सांसद Dr Jitendra Singh ने दो करोड़ पचास लाख रुपए MP Fund से दिए हैं। यानी कि इस कोरोना महामारी से निपटने के लिए दो करोड़ पचास लाख की राशि दी है। इस पर लोगों की प्रतिक्रिया क्या है, राय क्या है, वो भी हम आपको बताने वाले हैं कि बहुत सारे लोगों ने कमेंट्स करके ये बताया है कि देर आए दुरुस्त आए, लेकिन जम्मू पुंछ सांसद जुगल किशोर शर्मा की अभी भी लोगों को तलाश है। यानी कि एक तस्वीर जो है वो तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, जिस पर लिखा गया है कि एमपी जुगल किशोर शर्मा गुमशुदा हैं, लापता हैं। लेकिन आपको याद होगा कि जब हमने जम्मू कश्मीर के पूर्व उप मुख्यमंत्री कविंदर गुप्ता से बातचीत की थी और उसी बातचीत के दौरान जो है जम्मू पुंछ सांसद जुगल किशोर शर्मा सरवाल हॉस्पिटल में देखे गए और वहां पर उन्होंने कहा कि जल्द से जल्द सरवाल हॉस्पिटल में ऑक्सीजन प्लांट जो है वो लगाया जाएगा। उसके बाद आपको याद होगा कि डीआरडीओ द्वारा जो है वो एक अस्पताल, कोविड डेडिकेटेड अस्पताल जो है वो बनाया जा रहा है। जुगल किशोर शर्मा वहां पर भी गए और काम का जायजा लिया कि किस तेजी से काम यहां पर हो रहा है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है, लोग जो पूछ रहे हैं, कमेंट करके ये सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर क्यों पहले कश्मीरी नेता कोई काम करता है उसको देखने के बाद ही जम्मू के नेताओं को ऐसा ख्याल आता है कि हमें भी ऐसा करना चाहिए, हमें भी ये कदम उठाना चाहिए। ये सवाल जनता पूछ रही है। बहरहाल दो करोड़ पचास लाख की राशि Dr Jitendra Singh द्वारा दी गई है इस कोरोना महामारी में MP Fund से। एक अच्छी बात है कि मेडिकल सुविधाएं जो हैं वो अच्छी हो जाएंगी, लेकिन अभी भी लोगों का सवाल जो है वो यही है कि जम्मू पुंछ सांसद जुगल किशोर शर्मा अभी तक सामने क्यों नहीं आए, उनकी तरफ से कोई ऐसी राशि का ऐलान क्यों नहीं किया गया, उनकी तरफ से कोई ऐसी राशि जो है वो अभी तक क्यों नहीं दी गई है। जबकि लोगों का ये भी कहना है कि वोट लेने के समय जो है नेता, नेता जो हैं वो घर घर जाते हैं, वोट मांगते हैं और ये कहते हैं कि आप हमें एक बार जिता दीजिए, फिर देखिए आपकी समस्याओं का निवारण जो है वो कैसे होता है। लेकिन एक बार गद्दी मिली, एक बार कुर्सी मिली तो उसके बाद सारे वादे जो हैं वो झूठे हो जाते हैं, ज़मीनी स्तर पर देखने को कुछ नहीं मिलता है। तो सवाल वही है, जनता की तरफ से हम ये सवाल पूछ रहे हैं और जनता ने कमेंट्स करके ये हमसे पूछा है कि ये सवाल जो है वो ज़रूर पूछिएगा कि आजकल जुगल किशोर शर्मा हैं कहाँ पे। तस्वीर हमने आपको दिखाई थी, उस तस्वीर पर हमने जम्मू कश्मीर के पूर्व उप मुख्यमंत्री कविंदर गुप्ता से भी बातचीत की थी और कविंदर गुप्ता ने यह कहा था कि यह अपोजिशन की ओछी राजनीति है।
ये ऑपोजिशन इस प्रकार के प्रोपोगंडा कर रहा है, इस प्रकार के प्रोपोगंडा करना सही नहीं और ख़ासकर इस कोरोना महामारी में जो ऑपोजिशन ये प्रोपोगंडा कर रहा है ये बिल्कुल भी सही नहीं है। आपकी क्या राय है? क्या Dr Jitendra Singh द्वारा जो दो करोड़ पचास लाख रुपए की राशि MP Fund से रिलीज की गई है इस कोरोना महामारी से निपटने के लिए, उस पर आपकी क्या राय है? और जुगल किशोर शर्मा सरवाल हॉस्पिटल भी गए थे, डीआरडीओ जो अस्पताल बना रहा है वहां पर भी काम का जायजा लिया है, इस पर दोनों पर आपकी क्या राय है? अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर रखिएगा। फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिएगा, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आप लोग देखते रहिए अर्ली पोस्ट। कैमरामैन गगन के साथ देव ठाकुर, जम्मू।